सैफ लिखान एक बार फिर चर्चा में है, इसकी मज़े है उनकी फिल्म रेस फ्रंचाइजी का सिक्वल खवर है कि प्रोडूसर रमेश तैरानी से रेस फोर बराने की प्लारिंग कर रहे हैं और इस बार सैफ लिखान फिर से अपनी जगह पर लोटेंगे, इस भी सैफ के पास एक और बड़ी फिल्म आई है खास बात यह है कि ये नई फिल्म भी रमेश तैराने ही प्रोडूसर कर रहे हैं ये फिल्म ने शावत के सुपरिस्टार नानी की दोजान निस में आई तेलकू फिल्म गैंग लीडर का हिंदी रिमेख है ये एक एक्शन कॉमेडी फिल्म थी जिसे लोगों ने काफी पसंद किया था अब इसके हिंदी रिमेख में सैफ लीड रोल में नज़र आएंगे पिंक विला की रिपोर्ट के मताबिक रमेश तैरानी ने इस फिल्म के हिंदी राइट्स खरीद लिये हैं सैफ ने इस प्रोजेक्ट में दिलचस्पी दिखाई है और फिलालों हिंदी स्क्रिप्ट के नेरेशन का इंतजार कर रहे हैं मेकर्शी समय इस क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं और दिशम्बर में नेरेशन होने की उम्मीद है जैसे ही सैफ फिल्म साइन करेंगे उसके बाद निगिटिव करेक्टर और फिमेल लीट के लिए एक्टर की तलाज शुरू होगी रेस फोर की शुटिंग कतम होते ही इस रिमेक पर काम शुरू हो जाएगा और माना जा रहा है कि फिल्म के शुटिंग दोजर पच्चिस के सेकेंड हाफ में शुरू होगी अब तक फिल्म का हिंदी टाइटल या डिरेक्टर फाइनल नहीं हुआ है तेलगो वर्जन को विक्रम के कुमार ने डिरेक्ट किया था फिलाल तो फैंस सेफ को रेस फ्रंचाइजी में बापस देखने के लिए काफी एक्साइटेड है पहले दो पार्ट्स में सेफ ने धमाल मचाय था लेकिन तीसरे पार्ट में उनकी जगह सलमान आ गए थे अब रेस फोर से सेफ धमा के दर बापसी करने जा रहे हैं